Pregnant होने के बाद आपके पेट में कौन कौन से चेंजेस दिखेंगे? अक्सर pregnancy का मतलब ये नहीं होता है कि जब आपका पेट निकलना शुरू हुआ तभी से आप प्रेग्नेंट हो, ये अक्सर ये आपको पता चलेगा पेट में यही सिर्फ चेंजेस होते हैं या फिर स्ट्रेच मार्क दिखना यही चेंजेस होते हैं। नहीं, आपके पहले महीने, शायद डेढ़ महीने या सवा महीने जब आपके होंगे तो शुरू के दिनों की मैं बात कर रही हूँ, शुरू के दिनों में implantation होने के कुछ दिनों के बाद से क्या होगा कि आपके पेट में ये चेंज दिखेगा। हो सकता है कि कई महिलाओं को इस चेंज के बारे में नहीं पता हो, लेकिन मैं ये अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से आप लोगों को बता रही हूँ। ये बहुत बारीक सा चेंज होता है, सिर्फ नोटिस करना होता है। ये पेट के निचले हिस्से में होता है। जैसे ही आपका implantation होगा, अब क्या होगा कि जैसे ही बच्चा आपके गर्भाशय की दीवार पर चिपकेगा, हर दिन उसमें विकास होगा। अब गर्भाशय जो है हल्का सा भारीपन महसूस होने लगेगा उसमें, क्योंकि बच्चा जो है उसमें चिपक चुका है। अब बच्चा चिपकने के बाद यानी कि रोज़ उसमें कुछ ना कुछ डेवलपमेंट हो रही है, कुछ इसमें बच्चे की विकास हो रही है, क्योंकि आप देखते हो कि हर वीक आपके हर वीक pregnancy में कुछ ना कुछ चेंजेस दिखते हैं बच्चे में भी और आप में भी। तो क्या होगा कि आपके पेट के निचले हिस्से में कुछ दिनों से आपको भारीपन महसूस होगा। ये कुछ दिनों के लिए होगा भारीपन। अब जैसे जैसे आपके बाकी के आगे के दिन बढ़ेंगे, गर्भाशय ऊपर की ओर थोड़ा हल्का होने लगेगा। जैसे वो ऊपर की ओर स्थित होने लगेगा, ये भारीपन गायब हो जाएगा। लेकिन जब आपकी pregnancy रुकती है, गर्भाशय बिल्कुल नीचे होता है, तब आपको ये भारीपन पेट के निचले हिस्से में महसूस होगा। ये भारीपन कुछ ही दिनों के लिए होता है, यानी कि पाँच से दस दिन ज़्यादा से ज़्यादा आपको महसूस होंगे, उसके बाद नहीं होंगे। पेट के निचले हिस्से में आपको ऐसा लगेगा कि कुछ ना कुछ ज़रूर ऐसा चीज़ें रखा हुआ है, लेकिन वो क्या होता है, वो गर्भाशय होता है। implantation के बाद से जब बच्चे का विकास शुरू होता है तो गर्भाशय जो है धीरे धीरे भारी होना शुरू हो जाता है, जिस वजह से आपको गर्भाशय के दबाव के कारण फ्रिक्वेंट यूरिनेशन यानी कि बार बार यूरिन जाना पड़ सकता है। यूरिन थोड़ा भी कलेक्ट होता है तो शुरू के महीने में बार बार यूरिन के लिए जाना पड़ता है। सेम वैसे ही आठवें नौवें महीने में जैसे ही गर्भाशय में बच्चा बड़ा हो जाता है और गर्भाशय के दबाव के कारण, हेड डाउन होने के कारण खासकर आपके यूरिन में जितना भी यूरिन जमा होता है, स्टोर होता है यूरिन ब्लैडर में, आपको क्या होगा, तुरंत जाना पड़ेगा यूरिन के लिए, यूरिन ब्लैडर को खाली करने के लिए। तो फ्रिक्वेंट यूरिनेशन शुरू के दिनों में और लास्ट के महीनों में ज़्यादा दिखता है। हो सकता है कि उसी जगह आपको implantation के दौरान भी हल्का फुल्का सा क्रैम्प महसूस हुआ हो, दर्द महसूस हुआ हो। ये भी pregnancy का एक अहम लक्षण है कि implantation के बाद से आपको अपने यूट्रस के, जहाँ यूट्रस होता है पेट के निचले हिस्से में, वहाँ पे आपको हल्का सा भारीपन महसूस हो और साथ में फ्रिक्वेंट यूरिनेशन की भी समस्या हो सकती है। पेट में कई बार आपको टाइटनिंग महसूस होगी और ये गैस के कारण होता है। गैस जैसे रिलीफ होगा ये टाइटनिंग अपने आप ख़त्म हो जाएगी। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया हो। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब।